And once again very fresh good morning बच्चों, कैसे हो आप लोग? आज तक हमने जो चैप्टर्स कंप्लीट किए हैं, अब से पहले केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन हम कंप्लीट कर चुके हैं कंप्लीट। उसमें हमने आ, उसके थियोरेटिकल जितना भी डिस्क्रिप्टिव पोर्शन था वो कंप्लीट किया, उसके बाद उसके MCQs कंप्लीट किए। अराउंड 50 MCQs हम कंप्लीट किए हमने। जैसा कि मैंने आप लोगों को प्रॉमिस किया था कि मैं जल्दी ही आपके लिए लाइट के MCQs लेके आऊँगा, फिजिक्स के, ठीक है। तो आज वही कर रहे हैं हम लोग, हम लोग फिजिक्स के MCQs स्टार्ट करने जा रहे हैं। चैप्टर हमारा लाइट है और हम जो टॉपिक्स कवर करेंगे आज, तो उन टॉपिक्स में लाइट में एक तो types of reflection, lawsofreflection, real and virtual images and finally plane mirror के ऊपर कुछ पोर्शन उसका भी कंप्लीट करेंगे। तो हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, हम लोग टॉपिक्स वाइज इनको कवर करेंगे इस चैप्टर को, ताकि आप उसके अकॉर्डिंग उस चीज़ को ज़्यादा अच्छी तरीके से समझ सकें, ठीक है। तो मैं आपका दोस्त Sushil Saini और ये आपका अपना चैनल Science Darshan. ऐसे ही प्यार देते रहो और रेगुलर हमारे चैनल के साथ में जुड़े रहो, ठीक है। तो फिर शुरू करते हैं MCQs. आज का हमारा फर्स्ट एमसीक्यू है, the visible light is dash radiation perceived by the human eye. Meaning समझो इसका। इसने कहा the visible light is a dash radiation. Visible light, जो लाइट हमें दिखाई दे रही है, is a dash radiation, यानी कैसी रेडिएशन है वो, ये तो पता है हमें रेडिएशन, लेकिन किस टाइप की रेडिएशन है। तो ये रेडिएशन कैसी होती है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन। यानी जो फर्स्ट हमारा एमसीक्यू है, जो फर्स्ट एमसीक्यू है, इसका आंसर है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन, यानी कि ए। फर्स्ट क्वेश्चन का ऑप्शन ए हमारा करेक्ट है, ठीक है। सबसे पहले हम ये भी जान लेते हैं साथ के साथ ही कि हमने कहा ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है, तो हो क्या रहा है ये भी तो देख लें <clears throat> कि कोई चीज़ हमें दिखाई क्यों देती है। देखो साथ साथ में हम छोड़ थोड़े थोड़े टॉपिक्स कवर करता रहता हूं मैं, ताकि आप लोगों को कुछ डिस्क्रिप्टिव पोर्शन भी साथ में क्लियर हो जाए थोड़ा थोड़ा। तो हम देखते हैं कि कोई चीज़ हमें दिखाई क्यों देती है, कोई ऑब्जेक्ट हमें दिखता क्यों है। तो उसके लिए साफ सी बात है, जब कोई सोर्स लाइट के किसी सोर्स से जब कोई लाइट आके पड़ती है, रे आके पड़ती है किसी ऑब्जेक्ट पे, वो उसको रिफ्लेक्ट बैक करता है। रिफ्लेक्ट करेगा, लाइट लौट के हमारी आंख में आएगी, हमारी आंख उसको सेंस करेगी और वो ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट हमें दिखाई देगा, ठीक है। तो यहां पर जो लाइट है, वो जो लाइट आ रही है सोर्स से, वो कौन सी है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है, ठीक है। First MCQ complete. Second MCQ, second MCQ कहता है a light ray comes back to the same medium after striking a smooth polished surface. Light आई, टकराई टकराने के बाद में पॉलिश सरफेस हमारे पास स्मूथ पॉलिश सरफेस इससे टकरा के वापस लौट के चली गई। ठीक है, polish surface, the phenomena is called dash of light. Normal, ये हमारा पॉलिश सरफेस, ये लाइट आई और टकरा के वापस गई, तो ये वापस जाना ये क्या कहलाता है? This is reflection of light. तो कौन सा ऑप्शन इसका सही है? देखो फटाफट। हम्म, ऑप्शन सी रिफ्लेक्शन, ठीक है, करेक्ट है। And now third MCQ. Third MCQ कहता है the light reflects back from the dash surface is called irregular reflection. Irregular reflection की बात कर रहा है, आप लोगों ने पढ़ा होगा इरेगुलर रिफ्लेक्शन आता कहां से है। हमारे पास दो तरह के रिफ्लेक्शन है, मैंने कहा था हम Types of reflection को भी कवर करेंगे। तो दो तरह के रिफ्लेक्शंस होते हैं, पहला रेगुलर रिफ्लेक्शन और दूसरा इरेगुलर रिफ्लेक्शन। फटाफट इनको थोड़ा सा देख लेते हैं ताकि आप लोगों की समझ में भी आ जाए चीजें। Regular and number two irregular reflection जो है हमारे, ये रिफ्लेक्शन है, इसके टाइप्स हैं रिफ्लेक्शन के, रेगुलर और इरेगुलर। रेगुलर रिफ्लेक्शन क्या है? जिस समय पे कोई स्मूथ सरफेस से लाइट आई, लाइट की बीम जो है उनका बंडल एक आया और आके इससे टकराया और टकरा के जितने एंगल्स पे आया उतने एंगल पे रिटर्न कर गया, ये कहलाता है हमारा, जितने एंगल पे आया उतने पे चला गया, ये है regular reflection because the surface is smooth. ठीक है, लेकिन अगर ये सरफेस इसकी जगह पे इस तरीके से हो, जिसे हम कहते हैं इरेगुलर सरफेस, तो उस केस में क्या होगा? लाइट आई, ये टकराई, लाइट आई, ये टकराई, लाइट आई, ये टकराई, लाइट आई, पता लगा यहाँ टकराई, टकराने के बाद में क्या होगा? ये लाइट टकराएगी इधर को, ये लाइट टकराई इधर, बीम इधर और ये इधर, इस तरीके से। तो उस केस में क्या हो रहा है, लाइट जो रिटर्न हो रही है हमारी इंसिडेंट रे के बाद में जो रिफ्लेक्टेड रे जो लौट के जा रही है, जितनी भी रेज है वो सब की सब एक रेगुलर पैटर्न में नहीं जा रही बल्कि इरेगुलर पैटर्न में जा रही है, बिखर जाएगी चारों तरफ को। ठीक है, तो ये जो रेगुलर बिखरना इरेगुलरली, तो ये क्या है हमारा इरेगुलर रिफ्लेक्शन और ये वाला रेगुलर रिफ्लेक्शन। तो इरेगुलर रिफ्लेक्शन हमें कहां से मिला वो चीज हम देखेंगे। ऑप्शन दिखा रहा है हमारे पास में इरेगुलर रिफ्लेक्शन के, पहला इसने कहा rough, smooth, polished, smooth and polished, चार सरफेसेस इसने दिखाए हैं। तो इनमें से इरेगुलर की बात अगर हम कर रहे हैं, इसने कहा इरेगुलर रिफ्लेक्शन हो रहा है तो किससे आएगा? रफ सरफेस से। ये हमारा स्मूथ सरफेस है और ये रफ सरफेस है, इसका मतलब रफ सरफेस से इरेगुलर रिफ्लेक्शन होता है और स्मूथ से रेगुलर होता है। That means हमारा ऑप्शन नंबर स्मूथ वाला, रफ वाला कौन सा है, यानी कि फर्स्ट ए ऑप्शन जो है, ऑप्शन ए इज करेक्ट।
ठीक है, ये हमारा थर्ड एमसीक्यू था। चीज़ों को समझो भी, MCQs कर रहे हो आप एग्जाम में, बोर्ड में, ठीक है, ये नहीं है सिर्फ फटाफट फटाफट जितने MCQs उनको देखते जाओ, नेट से उठा के जाओ, उनको याद करते जाओ, समझते जाओ, ये चीज़ है ये चीज़ नहीं, उनको समझना भी है। एग्जाम में जरूरी नहीं है जो MCQs हम करा रहे हैं एज इट इज ही आए। बोर्ड में हो सकता है वो एमसीक्यू घुमा के दे, दूसरी तरीके से दे, पूछने का तरीका उसका थोड़ा सा अलग हो जाए, तो उस केस में अगर रटे रटाया काम जो तुम्हारा होगा वो समझ काम नहीं करेगा। इसलिए उनको समझ लो थोड़ा सा कि एक्चुअली उनका मीनिंग क्या है, ताकि जवाब तो प्रॉपर दे सको। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। तभी मैं ये चीज़ें आपको करवा रहा हूँ साथ के साथ ही कि ताकि थोड़ा आपको ये चीज़ें क्लियर हो जाए। नेक्स्ट एमसीक्यू करते हैं, फिर इसके बाद हम fourth MCQ. Dash normal and reflected rays all lie on the same place. वही है, ये स्मूथ सरफेस है, लाइट आई, टकराई और चले गई। ये हमारा नॉर्मल, ठीक है, ये इंसिडेंट रे और ये रिफ्लेक्टेड रे। तो incident ray, normal and reflected ray all lie on the same plane, ये चीज पूछी है इसने। तो इसमें कौन सा ऑप्शन आएगा हमारा करेक्ट? इंसिडेंट रे वाला। ठीक है, तो इंसिडेंट रे का ऑप्शन कौन सा है हमारा? नंबर सी, यानी कि सी इसका करेक्ट ऑप्शन है। बिल्कुल बेसिक चीजें करा रहा हूं मैं, एकदम स्टार्टिंग से लेके चल रहा हूं, ये नहीं एकदम से आपको टफ, काफी जो थोड़े से जो हार्ड है, हार्ड में आप, मैं ये नहीं कि आपको एकदम से मैं हार्ड MCQs कराऊं, बिल्कुल स्टार्टिंग से बेसिक चीज़ें लेके चल रहा हूँ ताकि आप लोगों को सारी चीज़ें क्लियर हो। आगे जो जितने भी हम थोड़े से हार्ड जो MCQs है वो भी करेंगे धीरे धीरे चलते हुए, ठीक है। तो पार्ट वाइज लेके चल रहे हैं, इसलिए मैं उनको पार्ट्स में डिवाइड कर रहा हूँ इकट्ठे। मैं ये नहीं कि सौ दो सौ इकट्ठे MCQs आपको दे दूँ और आप ले बोर हो रहे हो देख के, नहीं, कुछ कुछ दस दस पंद्रह पंद्रह या फिर पाँच, इस तरीके से लेके चलूंगा, पार्ट वाइज बनाता हुआ, आप फटाफट देखते जाओ उनको, ठीक है, ठीक है। नेक्स्ट इसके बाद में आता है नंबर फाइव। फिफ्थ एमसीक्यू क्या कहता है हमारा? ये कहता है the angle between the normal and the reflected ray is called dash. Normal and reflected ray, normal ये रहा, रिफ्लेक्टेड रे ये रही, इनके बीच का एंगल, तो क्या कहलाएगा ये? Angle of reflection. तो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन इसका आंसर आएगा। एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन वाला कौन सा है हमारा? Angle of reflection, I think number D, angle of reflection question five का डी ऑप्शन हमारा करेक्ट है, ठीक है। नंबर सिक्स, सिक्स्थ एमसीक्यू कहता है the laws of reflections are true for, options दिए इसने, all reflecting surfaces, convex mirrors only, concave mirrors only, plane mirrors only. Laws of reflection, laws of reflection पहला तो यही था, angle, first angle I equals to angle R, ठीक है ना, angle of incidence equals to angle of reflection, और दूसरा incident ray, reflected ray and normal lie on the same plane, ये दोनों लॉज हैं हमारे। ये इसने पूछा कि कौन कौन से टाइप के, किस किस टाइप के मिरर्स के ऊपर ये एप्लीकेबल है, उनके लिए करेक्ट है। तो ये जनरली अगर ये लॉ बनाया है तो एक बेसिक लॉ बनाया तो इसका मतलब जितने भी मिरर हैं, जितने टाइप के, चाहे प्लेन हो, कॉन्वेक्स हो, कॉन्केव हो, कैसे भी मिरर हो, कोई हमारा स्मूथ सरफेस है, रफ सरफेस है, हर सरफेस के लिए, हर टाइप के मिरर के लिए ट्रू है, करेक्ट है, उन पर एप्लीकेबल है। तो इसका मतलब इसका ऑप्शन कौन सा होगा? First option all reflecting surfaces, यानी सिक्स्थ का ऑप्शन ए हमारा करेक्ट है। ठीक है, नेक्स्ट सेवेंथ एमसीक्यू कहता है, सेवेंथ एमसीक्यू ये कहता है the dash image can be projected on the screen. Screen पे कौन सी इमेज प्रोजेक्ट हो सकती है? ध्यान है आपको? रियल इमेज। भाई हमारे पास ऑप्शन तो इसने बहुत सारे दिए हैं, लेकिन रियल इमेज ऐसी इमेज है जो कि स्क्रीन पे प्रोजेक्टेड होती है और वर्चुअल इमेज स्क्रीन पे प्रोजेक्टेड नहीं होती है। इस चीज़ को अच्छे से समझना भी आप लोगों को, सिर्फ ये नहीं इसका मतलब, इसका मतलब भी समझो कि मतलब क्या है, रियल इमेज कौन सी होती है और वर्चुअल इमेज कौन सी होती है, इन चीज़ों को भी समझना है। रियल इमेज वो होती है जब लाइट्स रिफ्लेक्ट होके आई और आने के बाद में अगर वो मीट करती है, मिलती है किसी पॉइंट पे लाइट रेज जो है, तो वो कहलाएगी हमारी रियल इमेज। लेकिन अगर जस्ट हमें अपीयर हो रहा है या हमें फील हो रहा है कि वो जाके किसी पॉइंट पे मिली बट एक्चुअली वहां पर मीट नहीं कर रही है, वो कहलाएगी वर्चुअल इमेज। पहली बात। दूसरी बात, अगर हम उसके रास्ते में जो हमारी इमेज जिस जगह बन रही है उस जगह पे कोई स्क्रीन रख देते हैं, कोई पेपर रख देते हैं, कोई फिल्म रख देते हैं या कोई वाइट कपड़ा रख देते हैं हम स्ट्रेट, तो क्या होगा, उस जगह पे वो इमेज दिखाई देगी, जबकि ऐसा वर्चुअल इमेज के केस में नहीं होगा। वो बात इसने यहाँ पर पूछी थी जो इसने कहा था कि real image can be appear, can be projected on the screen, तो वो रियल इमेज है। तो यानी ऑप्शन इसका हमारा है रियल वाला, रियल वाला ऑप्शन कौन सा है, बी, यानी बी ऑप्शन इसका करेक्ट है। ठीक है, इन चीज़ों को बहुत ध्यान से, मैं आगे चल के आपको थोड़ा सा थोड़ा डिटेल में भी इनको चीज़ों को समझा दूंगा कि रियल इमेज कौन सी होती है और वर्चुअल इमेज, इनके डायग्राम्स बना के। ठीक है, आगे चलते हैं। नंबर एट, आपकी बार रियल का था, आपके वर्चुअल की बात करते हैं। इसने कहा, इसमें एट्थ एमसीक्यू में a virtual image is formed by the light rays after reflection और refraction when they dash. Virtual image कब बन रही है, जब वो क्या हो रही है, पहला ऑप्शन दिया appear to meet, second actually converge at a point, ठीक है, एक्चुअली मीट ऑन इंटरसेक्ट और intersect each other, none of the above. First appear to meet, अभी मैं आपको एक्सप्लेन कर चुका हूं ये चीज कि वो यहां पर हमें फील होता है कि हाँ वो उस जगह पे आके मिल रही है, बट एक्चुअली वहां पे मिल नहीं रही होती है। ठीक है, ध्यान रखना है, virtual appear to meet and real actually meet, ये फर्क है दोनों में। ठीक है, तो इस ऑप्शन ए है। नाइन्थ, इसने कहा angle of emergence is formed between the emergent ray with dash. थोड़ा सा समझ लेते हैं इमरजेंट रे होती क्या है। इमरजेंट रे के लिए हमें पहले एक रे है, सपोज ये, ये हमारे पास ग्लास स्लैब है, ये रे इस तरीके से जानी थी और ऐसे निकल जानी थी इस ग्लास स्लैब को क्रॉस करके, यानी इसके थ्रू पास होने के बाद इसको ऐसे निकलना चाहिए था जब रे आई है सीधी। लेकिन होता क्या है, जैसे ये यहाँ ग्लास स्लैब से टकराती है तो इससे इंपैक्ट करते ही इसके नॉर्मल की तरफ को थोड़ा सा ये लाइट बैंड हो जाती है ऐसे इंटरनली, और उसके बाद में फिर दोबारा से पैरेलल में इसके साथ साथ में इसके पैरेलल में चली जाती है इस तरीके से। ठीक है, ये जो बैंड हुई है लाइट, ये थी हमारी इंसिडेंट रे, ये है रिफ्लेक्टेड और ये वाली है इमरजेंट, इमरजेंट रे। ठीक है, इमरजेंट रे, और ये हमारी जो है निकल के गई है वही लाइट जो इंसिडेंट रे थी। इसने ये कहा इमरजेंट रे, अब यहां पर भी एक नॉर्मल बनेगा। नॉर्मल क्या होता है, it is perpendicular to the plane surface. ठीक है, क्वेश्चन में इसने कहा था हमें कि angle of emergence is formed between the emergent ray with dash. अब एंगल ऑफ इमरजेंस कौन सा है, ये वाला एंगल। जैसे कि हमने कहा था ये तो हुआ हमारा एंगल ऑफ इंसिडेंस, ये एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन, और ये हो जाएगा एंगल ऑफ इमरजेंस। ठीक है, तो ये एंगल ऑफ इमरजेंस किस किस के बीच में बना, इमरजेंट रे और नॉर्मल, इन दोनों के बीच में बना। ठीक है, तो इसका मतलब इसका आंसर क्या है हमारा, नॉर्मल। नाइन्थ का आंसर जो नॉर्मल है वो है हमारा ऑप्शन सी, यानी कि इसका सी ऑप्शन इसका करेक्ट है। ठीक है, इसको बहुत ध्यान से समझना है चीजों को आगे चल के, इसमें काफी सारे क्वेश्चंस इसमें आएंगे जो रिफ्रैक्शन के बेस्ड होंगे ग्लास स्लैब वाले। नेक्स्ट आता है फिर इसके बाद में क्वेश्चन नंबर 10। क्वेश्चन नंबर 10 कहता है lateral displacement is the perpendicular distance between incident ray and the dash ray. Lateral displacement बिल्कुल ये इसी के ऊपर ही है, अच्छा वो अभी रब नहीं किया। लेटरल डिस्प्लेसमेंट कहा इसने कहा it is the distance between the, uh, incident ray and the dash ray. तो अब हम देखते हैं लेटरल डिस्प्लेसमेंट है क्या। ठीक है, लेटरल डिस्प्लेसमेंट का मतलब है, लेटरल डिस्प्लेसमेंट मींस कि इंसिडेंट रे जो आई थी वो सीधी ग्लास से टकराई, उसके बाद में सीधी हमने निकल गई। हमने ये तो हमने जस्ट एक बनाया है कि भाई ऐसा होना चाहिए था, बट एक्चुअली क्या हुआ, एक्चुअली जो लाइट थी वो टुवर्ड्स द नॉर्मल थोड़ी सी बैंड हो गई ये लाइट, और यहाँ टकराई और फिर दोबारा बाहर आके जब दोबारा से अगेन जो एयर का मीडियम था वहां पे आई तो दोबारा से फिर उसी के साथ साथ में पैरेलली आगे बढ़ चली। ठीक है, तो ये जो दोनों के बीच में एक डिफरेंस बना, ये यहां से लेके यहां तक, ये कहलाता है लेटरल डिस्प्लेसमेंट।
या तो लेटरल डिस्प्लेसमेंट कहेंगे हम इसे, या फिर लेटरल शिफ्ट कहेंगे इसको हम, और लेटरल शिफ्ट भी बोलते हैं इसको, लेटरल शिफ्ट, लेटरल डिस्प्लेसमेंट या फिर लेटरल शिफ्ट। ठीक है, तो ये लेटरल शिफ्ट जो कह रहा है, इसने क्वेश्चन में इसने क्वेश्चन पुटअप किया था, question number tenth, lateral displacement is the perpendicular distance between incident ray and the dash ray. तो दूसरी रे कौन सी है? ये तो हमारी इमर्जेंट रे है, तो इसका मतलब इसका आंसर कौन सा आएगा? इमर्जेंट रे। ठीक है, तो इमर्जेंट रे कौन सा ऑप्शन है हमारा? इमर्जेंट रे का ऑप्शन हमारा बी है। तो इसका मतलब नाइन्थ का, सॉरी टेंथ का, क्वेश्चन नंबर टेंथ है, अब हम टेंथ कह देते हैं इसी को ही। तो क्वेश्चन नंबर टेंथ का हमारा जो ऑप्शन आएगा वो आएगा हमारा बी, ये करेक्ट होगा। ठीक है, तो अब तक हम अपने टेन MCQs हम कंप्लीट कर चुके हैं और टेन MCQs में हमने अब तक types of reflection, laws of reflection, real and virtual images, plane mirror के कुछ थोड़ा सा उसका पार्ट भी, ये सारी चीज़ें हमने कवर की है। ठीक है, तो इनके बाद में सेकंड वीडियो जो हम लेके आने वाले हैं उस वीडियो में भी हम ये चीज़ें कवर करेंगे। हालांकि इसमें अभी काफ़ी चीज़ें रह रही हैं क्योंकि उनको कंप्लीट करके अराउंड ट्वेंटी MCQs हमारे इन्हीं टॉपिक्स पे चलेंगे। ठीक है, उन्हें कंप्लीट करने के बाद में फर्दर फिर हम थोड़े से टफ क्वेश्चंस पे आएंगे जो थोड़े से हार्ड क्वेश्चंस होंगे और नए टॉपिक्स जो होंगे उनको लेके चलेंगे। तो मेहनत करते रहो, मम्मी पापा की बात मानो और थोड़ा पढ़ाई पे अच्छे से फोकस करो ताकि एग्जाम में बहुत अच्छे मार्क्स आए। ठीक है, टर्म वन में सबको अच्छे मार्क्स लेके आने हैं। ठीक है, ऑल द बेस्ट।